हाई फ्रेंट्स नमस्ते वेलकम डू माई चैनल कैसे हो आप सब आज हम जा रहे हैं और फेमस गनपदी पंडाल के दर्शन करने के लिए तो आज हम जाएंगे गले मंडी के राचा के गनपदी वापा के पंडाल में दर्शन करने के लिए यहाँ पर आप देख सेक dryer ने एल्वे स्टेशन है और इस ताइम में सारा दरवाजा, विंग रोड वाला रोड है यहाँ पर आप देखोगे तो यह है दिल्ली गेट यहाँ पर ओम मेडिकल है आपको दिखाई दे रहे हैं तो चलेंगे और यहां सामने है दिल्ली गेट अब को इहाँ पर किसे में लोकेशन ही यह हो गया आप चारो तरफ से आऊगे तो यह में रस्ता है यह दिल्ली गेट ट्राफिक पोलिश चौकी है और यह आप देख सकत्के हो यहां से चलेंगे और यहाँ पर है भागल जाने वाला रस्ता यह भागल का нашता हो गया यह दिल्ल मंदी के राजा के दर्शन तो हम चलेंगे दिली गेट वाले दस्ते से तो चलें चलते हैं यह जो ओम मेडिकल है यहां से सीधा जाएंगे आपको जादा कहीं भी टर्न वागे नहीं करना है बहुत ही सिंपल रस्ता है तो अगर आप कहीं दूसरी जगे से भी आ रहे हो तो तो काफिल बहर से सुरत से बहर से भी आते है इस वीडियो तो आपको प्रॉकिशन मेल जाएंगा और जो यह जाएगा अ Congratulations और इनका पुरानी अर फिमस गर्णपति बपा हैं और इनकी मुर्ती भी काफी बड़ी है सब्सें बड़ी मुर्तियों में से एक है 35 फीट की गनपति बपा की मूर्थी है इनकी और इनको इस बार 61 यर्ज हो गए है गनपति बपा की स्थापना करते हुए तो चले चलते हैं करते हैं बपा के दर्शन और बहुत ही बड़ी साइस की जैसे आप देखिरो पंडाल कितना बड़ा है तो 35 फीट की गनपति बपा की तो यहां पर आप देख सकते हैं कि श्रण eggs बगवान के रूप में आपको गनपति बपा की दर्शन करने को यहां पर मिल जाएंगे और मूर्थी आप देखी रहे हो कितनी बड़ी साइस की गणपदी बपा की यह मुलती और बहुत ही कुपसूरत बपा की मुलती है यह तो सुरत के ऐसे ही कई फेमस गणपदी पंडालों के दर्शन मेंने करवाए हैं तो उसकी वीडियो आपको चैनल पर देखने को मिल जाएंगे तो आपको य साथस यदाश करना यहां पर यह देख सकते हैं आप इस थीम पर गनपदी बपा की मूर्ती बनाई गई है क्रिश्ण भगवान ने महा भारत के युद्ध में जो रत का पया उठाया था तो उसी रूप में यह बपा की मूर्ती बनाई गई है यहां पर यह रत का पया बपा के हाथ में है तो आप देखो काफ़ी खुबसूरत बपा की मूर्ति है और बहुत ही सुन्दर है तो आप चाहो तो आप ज़रूर से यहां पर आकर दrशन कर सकते हो और सूरत से ही नहीं सूरत के आसपास के काफ़ी लोग यहां पर बपा की दrशन करने के लिए आते हैं और मिन गेलवी स्टीशन से तो बहुत पास में ही है पंडल तो आप भी चाओ तो आप भी डिफिनेटली यहाँ पर दर्शन करने आ सकते हो तो एक बार तो दर्शन करना बनता ही है बहुत इक उप्सुरत बपा की मूरती है तो यहाँ पर यह पूरा रात का नजारा है रात को तो काफी भीड होती है बप च Вам सेवारी कर देक्थ एंग ठांग झारओ यूलंट स्विदार कर दो सुिदा झार है